नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Caruniversity की एक नई वीडियो में। तो आज आपके सामने है क्रेटा का नाइट एडिशन, जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। ये बेस है एस प्लस वेरिएंट पे, जो अभी न्यूली लॉन्च किया है स्पेशली नाइट एडिशन के लिए। तो ये है Creta S plus night edition. इसमें हमें कुछ एडिशनल फीचर्स दिए गए हैं, टॉप मॉडल वाले भी कुछ फीचर्स है, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसकी on-road price में भी आपको बताऊंगा। ये वेरिएंट इसलिए निकाला है क्योंकि टाटा का जो डार्क एडिशन था वो कहीं ना कहीं लोगों को बहुत पसंद आ रहा था और Hyundai वालों ने भी मार्केट स्ट्रेटजी को समझा और लोग बाहर से जो मॉडिफिकेशन करवा रहे थे क्रेटा में, वो समझ के Hyundai वालों ने खुद से ही एक वेरिएंट निकाला और इसमें बहुत सारे चेंजेस भी किए गए। तो मैं आपको सारे चेंजेस बताऊंगा और इसमें कुछ रेड एलिमेंट देके स्पोर्टी लुक देने की कोशिश की गई है। मुझे पर्सनली ये बहुत वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट लग रहा है क्योंकि इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ भी मिल रही है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। कुछ टॉप मॉडल वाले फीचर्स भी है, वो सब इसमें मिल रहे हैं, तो हम टॉप मॉडल क्यों लेंगे। ये रेड एलिमेंट भी यहाँ पे मैच होने की कोशिश की गई है, तो इससे स्पोर्टी लुक आ रहा है। साइड प्रोफाइल में भी रेड कलर के एलिमेंट मिल रहे हैं, ब्रेक कैलिपर अभी रेड हो चुके हैं। अगर मैं बात करूँ इसकी एक शोरूम प्राइस की, तो वो है तेरह लाख बावन हज़ार रुपये और on-road price मैं आपको एंड में बताऊंगा। और ये स्पेशल वेरिएंट सिर्फ मैनुअल में अवेलेबल है, टॉप मॉडल में आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा, लेकिन इस वेरिएंट में अभी ऑटोमेटिक नहीं मिलता, तो मैनुअल में ही आपको डीजल और पेट्रोल मिल जाएंगे। तो इसकी डीजल में एक शोरूम प्राइस है चौदह लाख सैंतालीस हज़ार रुपये। एक बात मुझे Hyundai की बहुत अच्छी लगी, जो इसकी लाइट है, फ्रंट लाइट्स, हेडलाइट्स और, अ, टेल लाइट्स, वो हमें टॉप मॉडल वाली मिल रही है। मतलब ये एलईडी हेडलैम्प का सेटअप यहाँ पे मिल रहा है और फॉग लैम्प है वो नॉर्मल येलो कलर के लाइट के साथ, इंडिकेटर के साथ फॉग लैम्प का प्लेसमेंट किया गया है। और आगे की ग्रिल आप देख सकते हो, ग्लॉसी ब्लैक कलर की यहाँ पे ग्रिल मिल रही है। और जो स्किड प्लेट थी पहले सिल्वर कलर की थी, वो भी ब्लैक हो चुकी है। मतलब जितनी चीज़ें हो सके उतनी ब्लैक रखी गई है इसमें, क्योंकि ये नाइट एडिशन रखा गया है इसका नाम। तो फ्रंट साइड में तो आपको रेड एलिमेंट मिल ही रहे हैं, उसी के साथ साइड में हमें ब्रेक कैलिपर्स है वो भी रेड कलर के दिए गए हैं। और उसके साथ ये 16 इंच का आपको अलॉय व्हील मिल रहा है जो कि ब्लैक कलर के, आ, या फिर आप इसे डार्क ग्रे कलर इसे बोल सकते हो, वो 16 इंच का अलॉय व्हील्स आपको मिल रहा है। इनकी प्रोफाइल है दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह, सोलह इंच का ये टायर मिल रहा है। तो आपको डिस्क ब्रेक भी सिर्फ फ्रंट साइड में मिल रहा है, रियर डिस्क ब्रेक इसमें नहीं मिल रहा। तो कहीं ना कहीं कॉस्ट कटिंग करनी ही थी, तो यहाँ पे कॉस्ट कटिंग आप सीधे देख सकते हो। और यह है इसका ओ आर एम जो कि इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है लेकिन फोल्डेबल नहीं मिलता। ये भी कॉस्ट कटिंग यहाँ पे की गई है। और साइड के जो क्लाइडिंग है वो भी अभी पूरी ब्लैक कलर में रखी गई है और इसका ग्राउंड क्लियरेंस भी 190 एम एम का है जो एज यूजुअल है। और ग्लॉसी ब्लैक कलर के इसकी रूफ रेल्स है, मतलब ये भी अभी ब्लैक हो चुकी है। और ये जो पार्ट था क्रेटा में, आप भले ही काला रंग लो फिर भी ये ग्रे कलर के ही आता था, लेकिन अभी ये नाइट एडिशन में पूरा ब्लैक हो चुका है, जो कि अच्छी बात है। और रियर में अभी डिस्क ब्रेक नहीं मिलता, जैसे कि मैंने आपको बताया, ड्रम ब्रेक रियर में मिल जाता है।
रियर प्रोफाइल देखते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे नाइट एडिशन की बैजिंग दी गई है, जो भी अभी आने वाले कुछ दिनों में ये आफ्टर मार्केट भी मिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये जो बैजिंग है स्पेशली नाइट एडिशन के लिए रखी गई है। और यहाँ पे जो आप वाइपर देख रहे हो वो मिल रहे हैं, डिफॉगर्स नहीं मिलते लेकिन वाइपर दिया गया है। और टेल लाइट है वो जैसे कि मैंने बताया टॉप मॉडल वाली टेल लाइट यहाँ पे मिल रही है, Hyundai का लोगो और नीचे क्रेटा स्पेस दे के लिखा गया है। और ऊपर आपको देख सकते हो आप शार्क फिन एंटीना भी मिल रहा है और ऊपर कवर किया गया है वो सब वाइट कलर के पेपर के साथ, मतलब सब ब्लैक ही मिलता है। और टेल लाइट आप देख सकते हो, एलईडी टेल लाइट है, इंडिकेटर के साथ है और पूरी एलईडी है, मतलब ये ऑलवेज ऑन मोड में रहेगी। और ये मोटी रहती है जलते वक्त, और जो बेस मॉडल आता है उसमें पतली सी रहती है, वो नहीं है। और रिवर्स लाइट भी हमें नीचे बम्पर में मिल जाती है और कैमरा भी यहाँ पे मिलता है, मतलब इसमें स्क्रीन आती है। रियर बम्पर आप क्लियरली देख सकते हो, जो सिल्वर एलिमेंट था, सिल्वर पार्ट था, वो पूरा ग्लॉसी ब्लैक में हो चुका है कन्वर्ट, जो कहीं ना कहीं इसकी रोड प्रेजेंस को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देगा। ये नाइट एडिशन का बैच भी बहुत जगह मिलने लगेगा, अभी लोग भागने लगेंगे इसके पीछे। यहाँ पर भी आप देख सकते हो पूरे ग्लॉसी ब्लैक कलर में रखा गया है इसका ए बी सी पिलर्स। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो इसमें मिलता है हमें 50 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी। तो चलिए अब इंटीरियर देखते हैं। इंटीरियर देखने से पहले चाबी देख लेते हैं। तो ये रही इसकी चाबी, कुछ इस तरह की, लॉक अनलॉक और बूट ओपन करने का यहाँ पे बटन मिल जाता है रिमोट पे। रिमोट की मिलती है यहाँ पे, फ्लिप की नहीं मिलती हमें। इसी तरह की दो चाबियाँ मिल जाती है। यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर भी दिया जाता है। और डोर पैनल आप देख सकते हो, सिल्वर कलर में सिर्फ डोर ओपनर है, बाकी सब प्योर ब्लैक रखा गया है। मतलब यहाँ पे कुछ बेज, वाइट, रेड कुछ एलिमेंट डोर पे नहीं मिलता, सिर्फ ब्लैक कलर का यूज़ किया गया है। चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स यहाँ मिल जाते हैं और ये अनलॉक और लॉक करने का और मिरर एडजस्ट करने के कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाती है। ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिरर है लेकिन फोल्डेबल नहीं है, उसका बटन यहाँ पे आ जाता था। ये इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल आप आफ्टर मार्केट बना सकते हो। करोल बाग दिल्ली में बहुत सी जगह पे ये इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल हो जाता है। नीचे स्पीकर्स मिल जाते हैं और दो बॉटल होल्डर मिल जाते हैं, बहुत सी जगह डोर पे भी मिल जाती है। और जैसे कि आप सीट्स देख सकते हो, रेड कलर की स्टिचिंग का बहुत ही अच्छे से यहाँ पे यूज़ किया गया है। और यहाँ पे फैब्रिक सीट्स मिलती है, लेदर सीट्स नहीं मिलती, लेकिन ये जो रेड कलर की स्टिचिंग है वो अंदर से लुक दे रही है। और ये एसी वेंट्स आपने देखे होंगे क्रेटा टर्बो में जो 21 लाख में आती है, अब ये एस प्लस वेरिएंट में भी आने लगे हैं नाइट एडिशन में मतलब। और अंडर थाई सपोर्ट जैसे कि आप देख रहे हो बहुत ही अच्छा खासा और कंफर्टेबल सीट्स होने वाली है। और ड्राइवर साइड सीट जो है वो हाइट एडजस्टेबल भी मिल रही है। तो चलिए ये चाबी यहाँ पर रखते हैं और अंदर जाकर बैठते हैं और कैसा इसका इंटीरियर होता है वो आपके साथ शेयर करते हैं। तो यहाँ पे मिलता है इसका स्टार्ट स्टॉप बटन, पुश करते ही इस तरह से ये ऑन हो जाता है। यहाँ पे मिलता है इसका एसी, जो मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी तो ठंडी हवा शुरू करते हैं। और कुछ इस तरह का इसका स्टीयरिंग व्हील है, जो कि लेदर रैप नहीं है, डी कट में है, लेकिन लेदर रैप स्टीयरिंग नहीं है। ये सारे मीडिया के स्क्रीन के रिलेटेड सारे कंट्रोल्स हमें लेफ्ट साइड पर मिल जाते हैं ऑडियो के रिलेटेड, और राइट साइड में हमें क्रूज कंट्रोल मिल रहा है, जो कि अच्छी बात है। टॉप मॉडल वाला फीचर ये रहा एक और। और स्टीयरिंग एडजस्टमेंट भी सिर्फ टिल्ट मिल रही है, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट इसमें नहीं मिल रही। वाइपर के सारे कंट्रोल्स यहाँ पे मिलते हैं, जो कि ऑटोमेटिक नहीं है, मैनुअल वाइपर है। और ऑटोमेटिक इसमें हेडलैम्प मिलते हैं। यहाँ पे इसका एम आई डी आप देख सकते हो, स्पीडोमीटर और आर पी एम मीटर पूरा ये एनालॉग में रहने वाला है, ये डिजिटल वाला नहीं है। टॉप मॉडल में डिजिटल आता है पूरा, लेकिन यहाँ पर एनालॉग में मिल रहा है। और बीच में एम आई डी छोटी स्क्रीन मिल रही है, जिसमें सारी इंफॉर्मेशन आपको दिखाई देगी, kilometres, distance to empty, temperature, mileage और बाकी सारी इंफॉर्मेशन आपको इसमें दिखाई देगी। फ्यूल गेज और कूलेंट टेम्परेचर ये सब तो एनालॉग और उसी की तरह दिखाई देगा। ये रहा फ्यूल का और ये रहा कूलेंट टेम्परेचर का। सारी वार्निंग लाइट्स भी वहीं पे आ जाती है। कुछ इस तरह का इसका स्टीयरिंग रहने वाला है। यहाँ पे हेडलाइट लेवलिंग के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और एसी वेंट्स की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी खासी मिल जाती है। ये रेड एलिमेंट कुछ अलग कॉन्ट्रास्ट पैदा करता है, जिससे अंदर से एक प्रीमियम लुक आता है। और ये है इसकी सात इंच की टच स्क्रीन, जो कि एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ है। और ये और एक फीचर है जो टॉप मॉडल में आता है, वो हमें इसमें मिल रहा है, जो कि अच्छी बात है। इसमें मिलता है six speed manual transmission gear box, छः गियर के साथ। और रिवर्स लगाने के लिए हमें सिंपली नीचे गियर के पास एक बटन मिलता है, वो दबाने से आप गियर रिवर्स में डाल सकते हो इस तरह से। और इस तरह से इसका रिवर्स कैमरा मिलता है हमें, जो कि अच्छी क्वालिटी का है और गाइडलाइंस के साथ है। स्टीयरिंग हिलाओगे तो आपको गाइडलाइंस भी मिल जाएंगी। और यहाँ पे रेड स्टिचिंग भी दी गई है गियर लीवर के पास, जो कि दिखने में प्रीमियम लगता है। और ये है इसका ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, पूरा स्क्रीन के साथ है, छोटी सी स्क्रीन है, हज़ार्ड का बटन ये रहा। और एसी वेंट्स भी अच्छे से डिज़ाइन किए गए। और ये पहले बेज कलर का था, अभी ब्लैक हो चुका है। ये भी पूरा ग्रे था, अब ये सारा ब्लैक रखा गया है। और ये रहा मैन्युअली एडजस्टेबल I R V M. यहाँ पे टिकट होल्डर मिल जाता है और इस तरफ हमें मिरर मिल जाता है। ऊपर मिलती है पैनारोमिक सनरूफ। ये एक प्रीमियम फीचर है जो कि जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, इस वेरिएंट में ही मिलने लगा है, जो कि इसके लिए पहले लोग एस एक्स लेते थे सनरूफ के लिए, लेकिन एस प्लस में अभी मिल रहा है। तो मुझे लगता है यही वेरिएंट सब लोग लेने वाले हैं। तो करते हैं इसे ओपन, लेकिन ऊपर जैसे कि मैंने बताया था कवर लगाया गया है वाइट कलर का, तो मैं इसे खोल नहीं सकता हूँ। तो आप ऐसे ही देख सकते हो, बहुत बड़ी पैनारोमिक सनरूफ है इसकी।
और ये ग्लो बॉक्स है जो कि कूल ग्लो बॉक्स है, कूलिंग टेम्परेचर आप इसे सेट कर सकते हो। यहाँ पे सनग्लास होल्डर मिल जाते हैं और दो लाइट्स वाइट कलर की मिल जाती है। दो कप होल्डर्स है बीच में। यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलती, लेकिन मोबाइल रखने के लिए जगह और यूएसबी आउटलेट है चार्जिंग के लिए और स्क्रीन के लिए भी यूएसबी आउटलेट है और 12 वोल्ट का सॉकेट यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे सॉफ्ट टच में इसका आर्मरेस्ट मिलता है, जिसके नीचे बहुत बड़ी स्टोरेज आप इसे बोल सकते हो। और ये एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स है। बहुत ही प्रीमियम टच देने वाला ये इसका इंटीरियर रहने वाला है। पर्सनली वैल्यू फॉर मनी है ये वेरिएंट, क्योंकि सारे आप आगे बैठ के देखोगे तो ये टॉप मॉडल के नीचे लगती ही नहीं है। बहुत ही अच्छे अच्छे और टॉप मॉडल वाले फीचर्स इसमें दिए गए हैं।
और हाँ इसमें हमें दो एयरबैग्स स्टैंडर्ड मिल जाती है।
रियर स्पेस भी देख लेते हैं। आगे की सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट की थी और अंडर थाई सपोर्ट वगैरह बहुत अच्छा खासा मिल जाता है इसमें और तीन लोग भी इसमें आराम से बैठ पाएंगे, इतनी जगह है। यहाँ पे हमें सन ब्लाइंड्स मिल जाते हैं जो कि कंपनी फिटेड है, मतलब इस पर ये लीगल है, इस पर कोई चालान वगैरह नहीं होता, इसलिए आप टेंशन फ्री रह सकते हो, क्योंकि एक कंपनी ये दे रही है तो हमें इसमें कुछ छेड़वाने की ज़रूरत नहीं रहती। बहुत ही अच्छा एक फीचर है जिसमें आप सनलाइट वगैरह से बच सकते हो और प्राइवेसी भी मेंटेन रह सकती है इसके। डोर पैनल रियर का भी पूरा ब्लैक रखा गया है, सिर्फ सिल्वर कलर का ये डोर ओपनर है, बाकी सब ब्लैक है। पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, बॉटल होल्डर इसमें भी दो मिल जाते हैं। यहाँ पर दो एसी वेंट्स भी मिल जाते हैं, नीचे मोबाइल रखने के लिए जगह भी है और एक यूएसबी आउटलेट है मोबाइल चार्ज करने के लिए। कुछ इस तरह का इसका रियर स्पेस है और बड़ी पैनोरामिक सनरूफ मिल जाती है, वो वही बहुत अच्छी बात है। और दो लाइट्स दोनों साइड मिल जाती है वाइट कलर की, उस साइड भी है। और यहाँ पे रियर आर्मरेस्ट नहीं मिलता और रियर के हेडरेस्ट है वो भी एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स है। यहाँ कहीं ना कहीं हमें कॉस्ट कटिंग दिखाई देती है, लेकिन कुछ जगह पे टॉप मॉडल वाली फीलिंग भी आती है, जैसे कि आगे बैठ के। और यहाँ पे आप देख सकते हो पार्सल ट्रे भी मिलती है इस वाले वेरिएंट में और बहुत ही बड़ा इसका 433 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे हमें लाइट्स मिल जाती है, यहाँ पे हुक भी मिल जाता है सामान अटकाने के लिए। नीचे हमें स्पेयर व्हील मिल जाता है जो कि 16 इंच का ही है और इसका टेल गेट भी अच्छा खासा भारी है। यहाँ पे पैडिंग भी दी गई है अच्छी। तो चलिए इसका इंजन देख लेते हैं और इंजन के बारे में बात करते हैं, माइलेज भी आपके साथ शेयर करेंगे। डीजल वाली माइलेज भी आपको बताऊंगा और पेट्रोल वाली माइलेज भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये रहा इसका 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 113 bhp और 144 एनएम का टॉर्क। और ये फोर सिलेंडर इंजन है। ये लगभग सिटी में और हाईवे में कंपनी इसमें 17 का माइलेज क्लेम करती है। और अगर बात करें इसके डीजल इंजन की तो वो लगभग 113 bhp produce करता है, लेकिन 21 की माइलेज आपको निकाल के देगा और ये वैल्यू फॉर मनी भी हो जाता है डीजल के साथ।
और अब बात करते हैं इसकी ऑन रोड प्राइस की। तो इसकी पेट्रोल में ऑन रोड प्राइस है पंद्रह लाख नब्बे हज़ार रुपये और डीजल में इसकी ऑन रोड प्राइस है सत्रह लाख तीस हज़ार के अंदर। तो आपको ये वैल्यू फॉर मनी लगी कि नहीं वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी इस गाड़ी के बारे में और और किसी भी गाड़ी के बारे में तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इसी तरह की नॉलेजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।